यूपी के कोरोना में कोविड नाइंटीन महामारी की समय से नारायना मेडिकल कॉलेज जुआरा दिन रात कड़ी मेहनत कर लगवग दो हजार मरीजों को उच्छ इस्तरिय स्वास्त सेवाओं के फलस्वरू त्वस्त कर सभी को घर वेजा था आपदा के समय में ऑक्सीजन संकट वा भविष्य में आने वाली कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए नारायना ग्रूप ने लिक्विड मेडिकल ओक्सीजन एवम ऑक्सीजन जनेरेशन प्लांट लगाने का नेडर लिया जिससे समय रहते ही इस्तापित भी कर दिया जिसका आज सुवारंब ओधोगिक विकास मंत्री शिरी सतीस महाना राज्य मंत्री शिरी मती मीर्मा कटियार ने फीता काट कर दिया इस अफसर पर अधोगिक विकास मंतरी शिरी सतीस महाना ने अपने संबोधन में कहा कि कोरोना महामारी से लगातार लड़ने के लिए सरकार कार्य कर रही है जन्पद के समस्त सरकारी वा प्राइवेड अस्पतालो द्वारा प्रभावी कार्यवाही की जा रही है जिसका परिणाम यह है कि जन्पद में कोरोना की रखतार धीमी हो गई है विश्य में कोरोना की तीसरी वैव आने की तैयारी जिला परिशासनवा अन्य प्राइवेट अस्पतालों द्वारा किया जा रहा है जन्पद में ऑक्सीजन के लिए आत्म निर्वर बनने के लिए प्रयास जारी है आपको बता दे कि जन्पद ऑक्सीजन की उपलब्दता में आत्म निर्वर बन रहा है इस अपसर पर राज मंत्री शिरी मती नीर्मा कटियार मुख्य चिकित सा अधकारी चेयर्मेन स्री कैलास नारायन सचिव अमित नारायन आदी संबंधित लोग उबस्तित रहे